इंडिया का पावर बढ़ रहा है और इंडिया जीतेगा, एनडीए हारेगा। आजमगढ़ के संसदीय इतिहास में निरहुआ एक काला धब्बा है और 2024 में यह धब्बा मिटा दिया जाएगा। सबसे ज़्यादा हिंदू मुसलमान के नाम पर नफरत पैदा करने का काम
हम्म।
प्रधानमंत्री जी करते हैं। तो ओम प्रकाश राजभर एक शामिल बाजा होता है। शामिल बाजा कभी अकेले नहीं बजता है।
हम्म।
और भारतीय जनता पार्टी में असभ्य भाषा का इस्तेमाल करने वालों की ज़रूरत रहती है तो ओम प्रकाश राजभर को उन्होंने गले लगा लिया। जिस तरह की घटना मणिपुर के अंदर हुई है, बहन बेटियों को नंगा घुमाया जा रहा है, जाति के नाम पर हिंसा हो रही है, प्रधानमंत्री की हैसियत से उनका कोई भी भाषण या कोई बात नहीं होती है। तो अगर आप विपक्ष की कुछ नहीं सुनेंगे तो फिर किस बात की सरकार चला रहे हैं? कहाँ लोकतंत्र चला गया? किसने संसद चल रही है? संसद बनी क्यों है? तो प्रधानमंत्री जी कहीं ना कहीं भयभीत हैं आने वाले 2024 के चुनाव से कि उनके जाने के पहले की उनकी ये बौखलाहट है, लगातार मिथ्या आरोप, अहंकार की भाषा, जितने भ्रष्टाचारी थे आज की तारीख में भारतीय जनता पार्टी में चले गए, वह दूध के धुले हुए हो गए।
नमस्कार, badlegabharat देख रहे हैं आप। इस वक्त आजमगढ़ जिले में हैं और हमारे साथ बातचीत करने के लिए समाजवादी पार्टी के मुबारकपुर विधानसभा के विधायक अखिलेश यादव जी मौजूद हैं। इनसे हम लोग चर्चा करेंगे 31 जुलाई को शिवपाल यादव के आगमन को लेकर के और जो विपक्ष ने मिल करके इंडिया नाम से जो अपना संगठन बनाया है सभी दलों को मिलाकर, उसके ऊपर भी चर्चा करेंगे और साथ ही साथ ये जानने का प्रयास करेंगे कि जिस तरह से सांसद निरहुआ हैं आजमगढ़ के, समाजवादी पार्टी के नेताओं पर हमलावर हो रहे हैं, उसको लेकर के इनका क्या सोचना है। विधायक जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।
आपसे हम ये जानना चाहते हैं कि जैसे इंडिया के गठबंधन वाले दल में आप, आपकी पार्टी शामिल है और उसको लेकर तरह तरह की बातें की जा रही है, इंडिया नाम दे दिया, वैधानिक नहीं है, नहीं करना चाहिए था। और आज के अखबारों में भी अगर देखा जाए जो बड़ी सुर्खियां हैं, देशभक्ति दिखाने के लिए नहीं, लूटने के लिए बदला विपक्ष ने नाम, ये कहना हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का।
सबसे पहले तो मैं समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय श्री अखिलेश यादव जी का धन्यवाद ज्ञापित करूंगा, जिन्होंने देश और प्रदेश की जनता की मनोभावना को पहचानते हुए और सबकी मंशा के अनुरूप
हम्म। हम्म। हम्म।
विपक्षी मोर्चे में शामिल हुए हैं और विधिवत उसकी अगुवाई कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
जहाँ तक इंडिया नाम की बात है
हम्म।
तो इंडिया तो हमारे देश का नाम है।
हम्म।
हमें गौरव होना चाहिए कि देश के नाम पर सारे विपक्ष के लोग इकट्ठा हो रहे हैं और इस समय ज़रूरत भी देश को बचाने की है,
हम्म। हम्म। हम्म।
सांप्रदायिकता से बचाने की है, महंगाई से बचाने की है, बेरोजगारी से बचाने की है, कानून व्यवस्था खराब है उससे बचाने की है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इंडिया के नाम पर ही अगर सब लोग इकट्ठा हो रहे हैं
हम्म।
तो इतनी बुरी बात तो नहीं है जितनी बुरी बात भारतीय जनता पार्टी वाले समझ रहे हैं।
हम्म। कह रहे हैं नाम नाम बदला है लूटने के लिए।
और हमारा दुर्भाग्य, हमारा, हमारे देश का दुर्भाग्य यही है कि जो सबसे बड़ा ओहदेदार है, सबसे बड़ी कुर्सी पर जो व्यक्ति बैठा हुआ है, राजनीति में सबसे घृणित भाषा का इस्तेमाल सबसे बड़, सबसे बड़ी कुर्सी पर बैठा हुआ व्यक्ति करता है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
सबसे ज़्यादा हिंदू मुसलमान के नाम पर नफरत पैदा करने का काम
हम्म।
प्रधानमंत्री जी करते हैं। विपक्षी लोगों को, विपक्ष के लोगों को दुर्व्यवहार, दुर्व्यवहार की भाषा का इस्तेमाल, अपमानित करना, अहंकार में चूर चूर होकर के, तो ये हमारे प्रधानमंत्री का ही काम है।
हम्म।
ये हमारा,
आपने अभी तक मेरी उस बात का जवाब नहीं दिया कि विपक्ष ने इंडिया नाम इसलिए रखा है ताकि वो लूट कर सके, भ्रष्टाचार कर सके।
मैं उसी पे आ रहा हूँ। इंडिया का इसलिए रखा कि वो लूट और भ्रष्टाचार कर सकें।
हम्म। हम्म।
प्रधानमंत्री जी उल्टी बातें करते हैं। जितने भ्रष्टाचारी थे आज की तारीख में, चाहे वो महाराष्ट्र के रहे हों, चाहे कर्नाटका के रहे हों, चाहे यूपी के रहे हों, ये सारे के सारे लोग जो भारतीय जनता पार्टी में चले गए वो दूध के धुले हुए हो गए, और जो भारतीय जनता पार्टी की वॉशिंग मशीन में नहीं गए वो भ्रष्टाचारी हैं।
हम्म।
तो उनके भ्रष्टाचार का, उनके लूटने का पैमाना अलग है। जो भारतीय जनता पार्टी में है वो उनके पैमाने से बाहर है, और बाकी जो विपक्ष के लोग हैं वो सब के सब लोग प्रधानमंत्री जी को लुटेरे दिखाई देते हैं, भ्रष्टाचारी दिखाई देते हैं। तो प्रधानमंत्री जी कहीं ना कहीं भयभीत हैं आने वाले 2024 के चुनाव से, और उनके अंदर का यह डर अनाप शनाप बोलने के लिए उनको मजबूर कर रहा है। मेरा तो यही कहना है कि उनके जाने के पहले की उनकी ये बौखलाहट है, लगातार मिथ्या आरोप, अहंकार की भाषा और लोगों की आलोचनाएं करना, प्रधानमंत्री की हैसियत से उनका कोई भी भाषण या कोई बात नहीं होती है, तो उनके जाने का वक्त है, इसलिए उनके अंदर की बौखलाहट, उनका भय, यह सब उनसे बुलवा रहा है।
चलिए, आपके एक पुराने साथी 2022 के चुनाव में आपके भी मंच पे आपको भी विधायक बनाने के लिए बड़ा जोर लगाया था उन्होंने और एहसान भी लाद दिया akhileshyadav पे कि मेरी वजह से इतनी सीटें आई, नहीं तो नहीं आती। अब वो, आ, आपके मंच पे थे तो उन्होंने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के बारे में बड़ा अनर्गल बयान दिया, ऐसी जगह भिजवा दूंगा जहाँ ट्रेनिंग दी जाती है भीख मांगने की, तमाम तरह की चीज़ें उन्होंने बोली थी। अब वो कह रहे हैं कि मैं भाजपा के साथ आ गया हूं तो पूर्वांचल में एक, आ, मजबूत गठबंधन बन के हमारा उभरे, उभरेगा और भाजपा के अलायंस को जिताने में वो महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। कितना दखल रखते हैं राजभर पूर्वांचल में?
कल की तारीख तक ओम प्रकाश राजभर भारतीय जनता पार्टी के लोगों का जितना अनाप शनाप बन पड़ता था बोलते थे, और भारतीय जनता पार्टी के लोग भी ओम प्रकाश राजभर जी को बोलते थे।
हम्म, हम्म,
तो हम तो पहले ही कह रहे थे आपसे कि इधर जो समाजवादी पार्टी या राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के प्रति उनकी भाषा का इस्तेमाल हो रहा था, जो बोल रहे थे, वह कोई ना कोई जुगत भिड़ाना चाहते थे कि किस तरीके से हम भारतीय जनता पार्टी में चले जाएं।
हम्म,
और भारतीय जनता पार्टी में असभ्य भाषा का इस्तेमाल करने वालों की ज़रूरत रहती है, तो ओम प्रकाश राजभर को उन्होंने गले लगा लिया है।
हम्म,
ओम प्रकाश राजभर के भारतीय जनता पार्टी में जाने से राजभर समाज के ऊपर कोई असर नहीं पड़ने वाला है। राजभर समाज उनकी बातों को पहचान रहा है और जानता है कि अपना भला करने के लिए भारतीय जनता पार्टी में गए हैं। भारतीय जनता पार्टी में पिछड़े या राजभर समाज का भला होने वाला नहीं है।
हम्म।
जहाँ तक
नुकसान करेंगे क्योंकि समाजवादी, अ, विचारधारा के लोगों की ज़मीन है पूर्वांचल की ज़मीन।
जहाँ तक
लगता है कि यहाँ पे सपा का अच्छा खासा दखल है। ओम प्रकाश के जाने से लगता है समाजवादी पार्टी को कुछ फर्क पड़ेगा यहाँ पे।
जहाँ तक उनके समाजवादी पार्टी से नाता तोड़ने का है, तो ओम प्रकाश राजभर एक शामिल बाजा होता है।
हम्म,
शामिल बाजा कभी अकेले नहीं बजता है, जब कई बाजा के बीच में रहता है तभी वो बजता है।
हम्म,
तो ओम प्रकाश राजभर शामिल बाजा हैं, बिना किसी के साथ गए उनकी कोई औकात नहीं, कोई उनकी हैसियत नहीं।
अच्छा, हम्म।
तो समाजवादी पार्टी की सरकार बनने वाली थी तो हमारे साथ थे, किन्हीं वजहों से सरकार नहीं बन पाई और उनको सरकार में मंत्री बने रहना बड़ा आवश्यक है, अपने दोनों बेटों को एडजस्ट करना उनके लिए बड़ा आवश्यक है। तो फिर घुस करके वहीं पहुंच गए भारतीय जनता पार्टी में।
आप साफ साफ तौर पे कहना चाहते हैं कि सत्ता की मलाई खाली खाना चाहते हैं?
सत्ता की मलाई के ही चक्कर में ओम प्रकाश राजभर जी गए हैं वहाँ, और देखिए उनका होता क्या है, अभी तो आगे आगे देखना है।
हम्म, अच्छा,
रह गया कि उनके जाने से समाजवादी पार्टी का कोई नुकसान नहीं होने वाला है, इसलिए कि जिस समाज से वो आते हैं उस समाज के तमाम नेता हमारी पार्टी में हैं और उस समाज के लोगों ने ओम प्रकाश राजभर की चाल को और उनकी राजनीति को समझ लिया है। अब कोई ओम प्रकाश राजभर के साथ खड़े होना, खड़ा होने वाला नहीं है।
अच्छा, जनता को समझा रहे हैं आपके नेता कि झांसे में मत आना।
बिल संगठन के माध्यम से लोग लगे हुए हैं, पिछड़े जात के सारे नेता लगे हुए हैं और सारे लोग समझ रहे हैं, किसी को समझाने की आवश्यकता नहीं है। ओम प्रकाश राजभर के स्वभाव को सारे लोग जान गए हैं। राजनीति में कभी-कभी मसखरे लोग भी थोड़ा अवसर मिल जाया करता है, तो उनको अवसर मिल गया था, अब उनका कोई अवसर मिलने वाला नहीं है।
अच्छा विधायक जी, ये बताइए, समाजवादी पार्टी शामिल है इंडिया के गठबंधन में, इंडिया वर्सेज एनडीए हो गया है, कितना अपीलिंग लगता है, कितना प्रभावशाली लगता है, किस तरह से 24 में आप लोग तैयारी कर रहे हैं ताकि जैसे आप, आप लोग दावा तो करते हैं कि इस बार मोदी की सत्ता से विदाई तय है, तो उसके लिए क्या तैयारियां हैं, कितना अपीलिंग लग रहा है, इंडिया कितना कारगर साबित होगा?
देखिए, सवाल आपका बड़ा है और राष्ट्रीय स्तर के नेताओं का यह सवाल है। सारी योजनाएँ राष्ट्रीय नेता लोग बना रहे हैं और उसके तहत काम कर रहे हैं।
कोई निर्देश मिला है आप लोगों को?
जहाँ तक जनता में अपीलिंग, अपील का सवाल है, तो जिस दिन से विपक्ष, विपक्षी मोर्चे का गठन हुआ या इंडिया बना है, उसी दिन से इंडिया की समाचार, इंडिया की खबर या इंडिया के प्रति लोगों का आकर्षण घर घर पहुंच गया है, कस्बे और बाज़ारों में पहुंच गया है। पूरे देश के अंदर इंडिया की चर्चा है। और अगर इंडिया की चर्चा न होती तो प्रधानमंत्री भी इंडिया की चर्चा करते हैं, उनके छोटे मंत्री भी इंडिया की चर्चा करते हैं, उनके मुख्यमंत्री ही भी इंडिया की चर्चा करते हैं। तो इंडिया का पावर बढ़ रहा है तभी तो चर्चा कर रहे हैं।
इंडिया का पावर बढ़ रहा है,
इंडिया का पावर बढ़ रहा है और इंडिया जीतेगा, एनडीए हारेगा।
इंडिया जीतेगा।
इंडिया जीतेगा।
अखिलेश जी बड़े मुखर हो गए हैं। अभी गए थे संजय सिंह का जब निलंबन हुआ तो उनसे मिलने गए थे और कहे कि हम, हम लोग पूरी तरह से साथ हैं। उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पे भी हमला बोला कि वो मणिपुर की घटना पे उनको आना चाहिए, संसद में सवालों का जवाब देना चाहिए, बहस में हिस्सा लेना चाहिए, मोदी जी क्यों भाग रहे हैं, इस तरह का आरोप लगा रहे हैं akhileshyadav. आपको क्या लगता है?
जितने भी राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने सवाल उठाए हैं वह सारे के सारे सवाल जरूरी हैं, आवश्यक हैं और सही हैं।
हम्म।
प्रधानमंत्री जी को संसद के अंदर आ करके मणिपुर के सवाल पर उनकी जवाबदेही बनती है और उनको उत्तर देना चाहिए, उनको फेस करना चाहिए। लगातार पार्लियामेंट से भाग करके और जनसभाओं के माध्यम से अनाप शनाप बयानबाजी करते हैं तो पार्लियामेंट से डरते क्यों हैं? संसद में प्रधानमंत्री को आना चाहिए और विपक्ष और सत्ता पक्ष दोनों से पार्लियामेंट चलती है। तो अगर आप विपक्ष की कुछ नहीं सुनेंगे तो फिर किस बात की सरकार चला रहे हैं? कहाँ लोकतंत्र चला गया? किस लिए संसद चल रही है? संसद बनी क्यों है?
तो लगातार प्रधानमंत्री भाग, भाग रहे हैं और राष्ट्रीय अध्यक्ष जी सही सवाल कर रहे हैं और राष्ट्रीय अध्यक्ष जी लगातार उनसे सवाल करते रहेंगे और हमें उम्मीद उम्मीद है कि प्रधानमंत्री जी इसी तरह से भागते भी रहेंगे।
अखिलेश जी ने एक और बड़ी मार्मिक बात कही कि उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं कि तीसरी बार अगर हमारी सत्ता आ गई, मैं प्रधानमंत्री बन गया तो विश्व की सबसे बड़ी आर्थिक शक्ति बन जाओ बन जाएगा भारत और जो जीडीपी हमारी सबसे फास्ट होगी, सबसे नंबर एक पे होगी। अखिलेश ने कहा कि अगर मणिपुर जैसे हालात होंगे देश में तो जीडीपी जो हमारी गर्त में चली जाए हमें मंजूर है, लेकिन मणिपुर के जैसे हालात नहीं मंजूर हैं। इस पर आपका क्या सोचना?
राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने सही कहा, जिस तरह की घटना मणिपुर के अंदर हुई है, बहन बेटियों को नंगा घुमाया जा रहा है, जाति के नाम पर हिंसा हो रही है, जहाँ सम्मान और इज्जत बचाने का सवाल है, सबसे पहले सरकार को उसकी जिम्मेदारी लेनी चाहिए। ये जीडीपी का सपना दिखा करके, अर्थव्यवस्था की बड़ी बड़ी बातें करके प्रधानमंत्री जी पूरे देश को बहकाना चाहते हैं। अर्थव्यवस्था गरीब आदमी वहाँ से समझता है जहाँ से उसकी रोजी रोटी जुड़ी रहती है, जहाँ से उसके रोजगार के सवाल जुड़े रहते हैं, जहाँ से उसके बाजार और मार्केट लगते हैं। लगातार महंगाई बढ़ रही है, डीजल पेट्रोल के दाम बढ़ रहे हैं, पढ़ाई लिखाई में इस्तेमाल होने वाली सामानों के दाम बढ़ रहे हैं। ये महंगाई की मार से जनता त्राहि त्राहि कर रही है और आप दुनिया की नंबर एक की अर्थव्यवस्था बन रहे हैं। ये सारी मिथ्या बातें हैं, हवा में बातें हैं। यही दुर्भाग्य है कि प्रधानमंत्री होकर के भी इतना बड़ा बड़ा वो झूठ बोलते हैं कि लोग भ्रमित हो जाते हैं।
अच्छा, आपको लगता है कि आ, क्या 24 के चुनाव में मणिपुर की जो घटना है और सरकार की तरफ से जो विपक्ष आरोप लगा रहा है, लेट लतीफ़ी, कोई कार्रवाई ना करने का आरोप लगा रहा है, तो इस पर आपको लगता है कि कहीं ये नुकसान करेगा बीजेपी को और विपक्षी दल जिस तरह से मणिपुर की घटना को लेकर घेर रहे हैं, कहीं ना कहीं उनके फ़ायदे की?
ये मैं नहीं, ये तो भारतीय जनता पार्टी के लोग भी महसूस कर रहे हैं, चाहे मणिपुर की घटना हो, चाहे कर्नाटका का चुनाव हो, चाहे मध्य प्रदेश का आने वाला चुनाव हो, ये सारी चीज़ों को जोड़ करके भारतीय जनता पार्टी के लोग खुद भयभीत हैं कि हम अब लोग जाने वाले हैं।
अच्छा,
और बौखलाहट में ही जो कुछ बोल रहे हैं उनके अंदर का भय बोल रहा है। कहीं से भी 2024 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के लिए कोई अवसर नहीं है।
इकतीस जुलाई को शिवपाल यादव जी आ रहे हैं, बड़े नेता, आ, मतलब संस्थापक सदस्यों में से एक समाजवादी पार्टी के, उनका परिचय बताने की ज़रूरत नहीं है। कल हाई वोल्टेज ड्रामा हुआ उनके पीआरओ को लेकर के, लखनऊ में गए, थाने से छुड़ा लाए, इकतीस जुलाई को यहाँ आ रहे हैं, तो किस तरह की रणनीति के तहत आ रहे हैं वो?
कई जनपदों के दौरे पर आदरणीय शिवपाल जी आ रहे हैं और हम लोगों के नेता हैं और उनके आने से कार्यकर्ताओं में ऊर्जा का संचार होगा, वो संगठन की समीक्षा करेंगे और आने वाले 2024 के लिए जो भी होगा निर्देश जारी करेंगे।
चुनाव लड़ने पे कितना मतलब उनके लोग कह रहे हैं कि वो चुनाव लड़ने वाले हैं यहाँ आजमगढ़ से, उनको लड़ाएगी समाजवादी पार्टी, इस बात में कितना दम है, कितनी सच्चाई है?
इस बात का निर्णय तो राष्ट्रीय नेतृत्व को करना है और शिवपाल जी भी खुद उस निर्णय में शामिल रहेंगे।
हम्म।
तो ये हमारे स्तर का सवाल नहीं है, ये इंतज़ार का सवाल है, इंतज़ार करिए, मौका आएगा।
मैं इसलिए मैं मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि दिनेश लाल यादव ने अभी एक महीना पहले एक बयान दिया था कि मैं छुट भैया नेताओं के खिलाफ, शिवपाल जी को स्पष्ट रूप से उन्होंने कहा कि किसी सोर्स से उनको पता चला होगा कि शिवपाल जी आजमगढ़ में चुनाव लड़ने आ रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि छुट भैया नेताओं से चुनाव लड़कर जीत कर क्या होगा, बड़े नेता को भी।
आजमगढ़ के संसदीय इतिहास में निरहुआ एक काला धब्बा है और 2024 में यह धब्बा मिटा दिया जाएगा। शिवपाल जी को अगर वह छुटभैया नेता समझता है तो उसकी बुद्धि की बलिहारी है। हमारे पार्टी में कोई छुटभैया नेता नहीं है, सब लोग राष्ट्रीय स्तर के नेता हैं, सबकी अपनी अपनी भूमिकाएं हैं और सब लोगों ने समाजवादी पार्टी की और समाज की सेवा किया है। कुछ अता पता है, जानकारी है शिवपाल जी के बारे में निरहुआ को? निरहुआ जैसे कई हजार लोगों को शिवपाल जी ने अपनी कलम से नेता बनाया है, पार्टी का मेंबर बनाया है और सैकड़ों लोग असेंबली और पार्लियामेंट की शोभा बने हैं। निरहुआ की कोई हैसियत नहीं है कि इस तरह की बात करे। हाँ, उसकी अपनी जबान है, भारतीय जनता पार्टी के लोग इस तरह की भाषा का इस्तेमाल करते रहते हो तो वही बोलता रहता है। निरहुआ टिकेगा क्या शिवपाल जी के आगे? हो तो गया, जब से पार्लियामेंट का मेंबर बना है, कोई काम करके दिखाया हो आजमगढ़ में तो बताए। तो मैंने कह दिया कि आजमगढ़ के संसदीय इतिहास के चुनाव इतिहास में वह एक काला धब्बा अब वह 2024 में ख़त्म हो जाएगा। समाजवादी पार्टी का कोई भी उम्मीदवार होगा वो यहाँ से चुनाव जीतेगा।
चलिए, हमने बातचीत किया समाजवादी पार्टी के ज़मीनी नेता विधायक मुबारकपुर विधानसभा के akhileshyadav जी से, जिन्होंने हमारे हर एक प्रश्न का जवाब दिया है और उम्मीद जताई है कि 24 में यहाँ पे परिवर्तन होगा, आजमगढ़ में भी और केंद्र की सत्ता में। अब क्या होगा वो तो भविष्य के गर्भ में छुपा है। हम तमाम नेताओं से बातचीत करेंगे, जनता से भी बातचीत करेंगे और उनकी क्या कहानी है, क्या सोचते हैं जनता के मुद्दों के बारे में, जनता क्या सोच रही है इस बार 24 के चुनाव को लेकर, वो सारी चीज़ें आप तक पहुंचाते रहेंगे। आप देखते रहिए badlega Bharat. हमसे बातचीत करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया विधायक जी।
आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद सर।